नमस्का दोस्तों आप सभी का स्वागत है किसंगन जी के ग्रूप में आज दिनांग है 12 फरवरी 2020 और आज की करेंट अफेर आपके सामने है उससे पहले अगर आप हमारी वीडियो यूटुब पे देख रहे हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें सेयर करें और आज के question of the day के answer comment box में जरूर लिखें और bell icon को जरूर दबा लें ताकि हमारे आने वाले वीडियो को notification आप तक पहुस्ट दे रहे हैं स्टार्ट करते हैं आज के पहले प्रस्ट से हाली में भारत और किस देश के बीच में सयुक्त सन अभ्यास अजय वारियर आयोजित किया जाएगा answer is Britain अब या अभ्यास भारत और ब्रिटेन के बीच में हो रहा है तो इसलिए ब्रिटेन के बारे में जानते हैं ब्रिटेन की राजदानी लंदन, मुद्रा पाउंड इस्ट्रिलिंग, प्रदान मंत्री बोरिस जॉनसन भारत और ब्रिटेन के बीच में सयुक्त अभ्यास अजय वारियर का पाचवा संस्करण है और यह आयोजन 13 फरवरी से 26 फरवरी तक होगा यह आयोजन इंग्लैंड के सहली सबरी मैदान में होगा इस अभ्यास में दोनों देश के 120-120 सैनिक सामिल होंगे अगला परस्म देखते हैं अभी में विशाल अद्योगी की प्रदाशनी इंजी एक्सपो 2020 का आयोजन कहां किया जाएगा अभी यह आयोजन गुजरात में किया जाएगा तो गुजरात के बारे मिलानते हैं गुजरात के मुखिमर के बीजे रुपानी, राजधानी, गांदी नगर, राज़िपाल, आचार देवब्रत अभी यह आयोजन मेगा इंडस्ट्रियल एक्जिबिशन का छटवा संस्कुरण है और यह आयोजन FSSI, Federation of Small Scale Industry के द्वारा किया जा रहा है अगला प्रस्ण देखते हैं, हाली में किसने डिजिटल भुक्तान, सुचकान, DPI बनाने की गोशना की है एंसर, Reserve Bank of India, RBI अब यह RBI ने की है, तो RBI के बारे में जानते है, RBI की इस्तापना 1 अप्रेल सन 1935 में मुख्याले मुंबाई और गवर्नर सुसी कान दास है अगला प्रस्ण देखते हैं, हाली में राजू भारतन का निधन हुआ, वे कौन थे? यह प्रशिद पत्रकार थे, राजू भारतन प्रसिद इतिहासकार और क्रिकेट की छेत्र में पत्रकारी का करते थे इन्होंने सन 1974 में क्रिकेट पे बनी डॉक्यमेंटरी फिल्म दब विक्टरी स्टोरी का भी निर्देशन किया है अगला प्रस्ण देखते हैं, हाल ही में तैतिस्वा अफरिकी संग सिखर सम्मेलन कहां आयोजित किया गया है एंसर एथियोपिया, आया आयोजिन एथियोपिया की राज़दानी अधीप्स अबाबा में किया गया है इस सम्मेलन में रास्टी अध्यच्छो अफरिकी देशों के सरकारी अधिकारियों वह दच्छड सुदान एवं लिविया में चल रहे संगर के साथ साथ च्छेतरी हिंसा को समाथ करने के प्रयासों पर ध्यान केंडित किया गया है अगला प्रस्न देखते हैं हाल ही में ICC Women Championship Trophy किस ने जीती है एंसर ऑस्टेलिया ने जीती है अब यह Championship Australia ने जीती है तो ऑस्टेलिया के बात करते हैं ऑस्टेलिया की राजदानी कैनबरा प्रधान मंत्रे स्टॉक मौरिसन है वहां की मुद्र ऑस्टेलियान डॉलर है अब बात करते हैं ICC की ICC का पूरा नाम International Cricket Council हिंदी में अंतराश्ट्री Cricket परिशद है इसकी स्टापना 1909 में हुई मुख्याले दुबाई में है अध्यज संसाक मनुहर्फ और CEO मनु साहनी है अगला प्रशन देखते हैं हाली में एक गवर्नेंस पर 23 राश्टी सम्मिलन का आयोजन कहां किया गया है एंसर मुंबई महराष्ट में अभिया आयोजन मुंबई में किया गया है तो मुंबई के बारे में जानते है मुंबई महराष्ट में है महराषट के मुख्य मंतरी उदावठाकर राजजिपाल भगट सिंग कोसियारी राजदानी मुंबई है अभ यह इस सम्मेलन में मुख्य रूप से इक गवर्निंस सरकारी इकाहियों को पुरसकार दिया जाएगा पहले नमबर पे राष्ट्री बात करते हैं इसमें कौन कौन से पुरसकार दिये गए पहले नमबर पे राष्ट्री स्वास्थ प्रादिकरल और आशमान भारत को में गोवर्मेंट प्रोसेस री इंजिनिर्ञ के मामले में हर्याण के सुचना ऑ प्रोध्य की विभाग को स्वड़तक दिया गया तीसरे नागरिक केंडरी सेवा के छेतr में सोथ के लिए आई एईटी रूडकी को सेटेलाइट अधारित क्रिसी सूचना प्रडाली के लिए गोल्डेन अवार्ड दिया गया और इसमें पहला इस्तान नागा लेंड उत्तरी पुर्वी राज्यों को मिला है अगला प्रस्न देखते हैं हाल ही में विज्ञान में महिलाओं एवं बालिकाओं का अंतराश्टी दिवस कम मनाये गया एंसर 11 फरवरी को अब यह मनाता कौन है मनाता है यूनाटेट नेशन के द्वारा तो यूनाटेट नेशन का मुख्याल है कहां पे है निव्यार्क में इसके स्थापना कभी 1935 में और इसके अध्याच एंटीनियो गुटेरस है विज्ञान के छितर में महिलाओं इस बार की थीम क्या है इन्वेस्मेंट इन वोमेन एंड गर्ल्स इन साइंस फॉर इंक्लेजिव ग्रीन ग्रोथ अगला परसन देखते हैं हाल ही में राष्टी स्कूनर चैंपियंशिप किसने जीती है एंसर है पुरुस स्कूनर में आदित महता ने जीता है और महिला पूरे में 10 फरवरी को हुआ तो बात करते हैं महराष्ट के महराष्ट के मुख्यमंतरी उदाव ठाकरे राजजिपाल भगत सिंग को सियारी राजदानी मुंबई अब यह फाइनल मैच पुरुज इसकूनर 6-2 से आदित महता ने पंकज आडवानी को हरा करके जीता है महिल पुलेला गोपी चन बैटमिंटन मुख्य कोज भारती टीम के हैं यह पीवी सिंदू बैटमिंटन खिलाडी के मुख्य कोज हैं अब यह अवार्ड आई ओसी ने दिया है तो आई ओसी का पूरा नाम अंतराष्टी ओलंपिक समीती है इसकी स्तापना 1894 में हुआ मुख्याल लुसाने स्विजरलेंड में और अध्याज थॉमस बाग है अगला प्रस्न देते हैं हाल ही में किस राजसरकार ने ट्रांक जेंडरों के लिए अलग पहचान पत्र जारी करने की घोशना की है एंसर है राजस्तान सरकार ने अब यह घोशना राजस्तान सरकार ने की है तो राजस्तान के बारे में जानते हैं, राजस्तान के मुख्य मंत्री असोग गहलोट, राजजिपाल, कल राज मिस्र, राजधानी जैपूर, अभी हाल ही में राजधानी जैपूर को वार्ड हेरेटेस सिटी का सर्टिफिकेट मिला है, अगला प्रस्न देखते हैं, हाल ही में अ के उपराष्ट पती हैं इनका कारेकाल 5 अगस 2017 से प्रारंब हुआ है अब बात करते हैं कल के क्वेश्चन अवदी डे का क्वेश्चन है किस राज सरकार ने हाल ही में ग्लास फॉर सस्पेंशन ब्रीज बनाने की गोशना की है एंसर उत्राखंड सरकार ने अब बात करते हैं आज के क्वेश्चन अवदी डे की हाल ही में जारी ATP रैंकिंग में कौन सीर्स पे हैं और आप किसी चीज़ को लिख कर जवाब देते हैं तो वह आपको ज़्यादा समय तक याद रहता है ये रहे आज के सारे की करेंट अफेर्स आप सभी से एक निवीदन है अगर आप अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबा ले ताकि हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पॉस्टेर है, धन्यवाद